हेलो फ्रेंड्स, Wipro लिमिटेड के रिजल्ट्स देखते हैं क्वार्टरली। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस जो पिछले जून में 14922 करोड़ था वो बढ़ के हुआ है 22% बढ़ के हुआ है 18252 करोड़। और अदर इनकम पिछले जून की कंपैरिजन में इस जून में बढ़ी है 22%। टोटल इनकम जो पिछले जून में थी 15571 करोड़ वो 22% बढ़ के हुई है 19045 करोड़। अगर हम पिछले मार्च की कंपैरिजन करें तो टोटल इनकम बढ़ी है 14%, लेकिन जून से जून कंपेयर करें तो टोटल इनकम बढ़ी है 22%। एक्सपेंसेस देखते हैं। एम्प्लॉय एक्सपेंसेस 28% बढ़े हैं जून टू जून और मार्च से जून में बढ़े 19%। Finance cost June to June कम हुई है 43%। डेप्रिसिएशन एक्सपेंस बढ़े हैं 34%। अदर एक्सपेंसेस बढ़े हैं 10%। यह है जून टू जून कंपैरिजन। अगर मार्च से जून देखें तो 16% एक्सपेंस इंक्रीज हुए हैं और जून टू जून 22% एक्सपेंस बढ़े हैं। तो हमने देखा टोटल इनकम 22% ऊपर और टोटल एक्सपेंसेस 22% ऊपर, प्रॉफिट बिफोर टैक्स 25% ऊपर, टैक्स 9% कम हुआ तो कंसोलिडेटेड प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है 36% ऊपर जून टू जून और मार्च की कंपैरिजन में 9% ऊपर कंसोलिडेटेड प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, यानी कि काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन है जून टू जून कंपेयर करते थे करते हैं तो। अर्निंग पर शेयर जो 4.20 रुपीस था जून 2020 के क्वार्टर में वो 41% बढ़कर हुआ है 5.94 रुपीस। ईयरली डेटा भी देख लेते हैं। Revenue from operations almost same, total income 1% की बढ़त और टोटल एक्सपेंसेस 2% कम हुए हैं। टोटल इनकम 1% ऊपर, एक्सपेंसेस लेस 2% तो प्रॉफिट बढ़ेगा 13% ऊपर, प्रॉफिट बिफोर टैक्स 13% ऊपर, टैक्स आउटगो बढ़ा है 22%, लेकिन कंसोलिडेटेड प्रॉफिट आफ्टर टैक्स काफ़ी अच्छा बढ़त 11% की इंक्रीज है। बढ़िया फिगर्स, बढ़िया नतीजे Wipro के। और अर्निंग पर शेयर 15% बढ़ता है, जो 16 रुपीस के ऊपर रहता था वो 19 रुपीस हो गया है। काफ़ी अच्छे नतीजे दिए हैं क्वार्टरली रिजल्ट्स तो Wipro लिमिटेड ने।
अभी ये है ईयरली चार्ट। यहाँ पर हम देखें तो एक साल पहले 16 जुलाई को 261.90 रुपीस की प्राइस थी Wipro की, जो 577.75 हो गई है, यानी कि 120 परसेंट इंक्रीज। और उसी पीरियड में निफ्टी बढ़ा है 48 परसेंट, तो Wipro ने निफ्टी को आउट परफॉर्म किया है और कंटिन्यूस बढ़ा है। यहाँ पर ऊपर आने के बाद थोड़ा करेक्शन लिया, वापस ऊपर आया और थोड़ा करेक्शन, और फिर यहाँ से तो बड़ी तेज़ी से बढ़ा है और काफ़ी अच्छी पोजीशन में अभी Wipro का प्राइस हम देख सकते हैं। अभी ये तीन महीने का चार्ट और ये जो रेड लाइन है वो ई एम ए ट्वेंटी डेज़ और ब्लू लाइन जो अभी हमने देखी वो है exponential moving average fifty days. देखिए फिफ्टी डेज़ के लाइन के ऊपर ट्वेंटी डेज़ की लाइन है और उसके ऊपर प्राइसेस है, तो क्लियरली एक बुलिश पैटर्न हम देख सकते हैं। और four sixty nine point twenty rupees price थी सोलह अप्रैल को, तीन महीने पहले, वो ट्वेंटी थ्री परसेंट बढ़ी है। निफ्टी नाइन परसेंट बढ़ा है। यहाँ पर भी तीन महीने में भी Wipro ने निफ्टी को आउट परफॉर्म किया है, वो हम क्लियरली देख सकते हैं। अभी एक बात हम यहाँ पे देखें तो Wipro ने यहाँ पर राउंडिंग टॉप पैटर्न बनाई है। देखिए यहाँ से यहाँ तक राउंडिंग टॉप पैटर्न है। ये एक बेरिश रिवर्सल पैटर्न है। बेरिश पैटर्न मतलब यहाँ से प्राइसेस नीचे जानी चाहिए ये पैटर्न बनने के बाद, और रिवर्सल पैटर्न यानी कि ये जो तेज़ी जब भी मार्केट प्राइस ऊपर लगातार जा रही है तो ये पैटर्न बनने के बाद मार्केट रिवर्स होगा, यानी कि यह एक बेरिश रिवर्सल पैटर्न है। देखिए ये क्लियरली हम देख सकते हैं कि ये राउंडिंग टॉप परफेक्ट बना है। राउंडिंग टॉप वॉल्यूम के रूल्स अभी इसमें नहीं देखते, पर क्लियरली प्राइसेस देखी जाए तो ये क्लियर राउंडिंग टॉप है। अभी कोई भी चार्टिस्ट ये देख के कहेगा कि ये राउंडिंग टॉप बनने के बाद प्राइसेस नीचे जानी चाहिए, पर ये देखिए one week, two week, three weeks, four, five, six, seven, सात वीक में जो ये बनी हुई राउंडिंग टॉप की पैटर्न है उसको सिर्फ दो दिन के अप मूव ने फेल कर दिया। तो कोई अगर चार्ट देख के ये सोचता है कि एक पैटर्न ये बनी है, परफेक्ट बनी है और उसके हिसाब से जो होना चाहिए वो एक महीने के बाद होगा या दो महीने के बाद होगा, तो वो पॉसिबल हर बार नहीं होता है, क्योंकि ये जो पैटर्न है उसकी रिवर्स पैटर्न बनते ही या ये जो पूरी पैटर्न है वो फेल हो जाती है। देखिए सिर्फ दो दिन में राउंडिंग टॉप का जो टॉप था उसके भी ऊपर क्लोज दे दिया है और लगातार तीसरा क्लोज दिया है Wipro लिमिटेड ने। तो ये राउंडिंग टॉप पैटर्न फेल हो गई और मार्केट ने अपनी अप ट्रेंड कंटिन्यू की है। Thank you.